अपनी तेरह सूत्रीय मांगों को लेकर आज श्रमिक संगठनों ने दो दिवसीय हड़ताल कर दी है। इस हड़ताल में पोस्ट ऑफिस भी शामिल रहा। कानपुर के बड़े चौराहे पर बने डाकघर में भी कर्मचारियों ने हड़ताल की। क्षेत्रीय सचिव गौतम शुक्ला ने बताया कि हमारी मुख्य मांग पेंशन है। इसके साथ ही कोरोना काल में अठारह महीने का डी ए रोका गया है, उसको तत्काल प्रभाव से दिया जाए। वहीं क्षेत्रीय मंत्री शैलेंद्र दीक्षित ने बताया कि केंद्रीय नेतृत्व ने सभी सेंट्रल कर्मचारियों को हड़ताल के लिए कहा था, उसी को लेकर हम अपनी मांगों के साथ दो दिवसीय हड़ताल पर हैं।
मैं राजीव निगम, मैं एल आई सी एम्प्लॉइज़ की जो सबसे बड़ी यूनियन है ऑल इंडिया इंश्योरेंस एम्प्लॉयेशन, उसका उत्तर प्रदेश उत्तराखंड का महामंत्री हूँ। मेरे साथ साथी अरुण तिवारी जी, साथी धीरज द्विवेदी और साथी संजय श्रीवास्तव जी हैं।
या यहाँ क्यों हड़ताल हो रही, क्या क्या बात है,
ये हड़ताल पूरे देश के पैमाने पर भारत सरकार की जो आर्थिक नीतियाँ हैं, जो नीतियों जिन नीतियों के चलते महंगाई बढ़ रही है, जिन नीतियों के चलते बेरोजगारी बढ़ रही है, जिन नीतियों के चलते कोरोना काल में लोगों ने घर घर में संकट देखा, उन तमाम नीतियों के खिलाफ है। ये हड़ताल उन नीतियों के खिलाफ है जिन नीतियों के चलते भारत देश के आत्मनिर्भर संस्थान लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन और पब्लिक सेक्टर बैंक, जिनका विनिवेश किया जा रहा है, जिनको बेचा जा रहा है, जिससे अल्टीमेटली देश की जनता को सफ़र करना पड़ेगा।
क्या सूत्री मांगे हैं आपकी?
हमारी तो मांगों में दस सूत्री मांगे हैं, करीब हमारे दस सूत्री मांगे हैं जो देश की जनता कर्मचारी वर्ग से संबंधित रखती हैं और इनके माध्यम से हम सरकार को ये चेताना चाहते हैं कि सरकार इन नीतियों को परिवर्तित करे। जनता ने उसको मैंडेट दिया है विभिन्न राज्यों में, वो चेते और जनता की बात सुने और इतनी नीतियों को वापस लें।
अगर आपकी मांगे नहीं पूरी तो आप कहाँ से जाएंगे?
नहीं वापस लेंगी तो नहीं मांगे मानी जाएंगी तो संघर्ष हमारे पास एकमात्र रास्ता है। आज़ादी के आंदोलन से यही हमने सीखा है, संघर्ष एकमात्र रास्ता है। जनता को जोड़ेंगे संघर्ष से, आप मीडिया के साथियों को संघर्ष से जोड़ेंगे और संघर्ष को आगे ले जाएंगे।
मैं शैलेंद्र दीक्षित, कानपुर कन्फेडरेशन का क्षेत्रीय मंत्री हूँ। आज अट्ठाईस उनतीस तारीख को हमारे केंद्रीय नेतृत्व ने सभी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइयों के साथ हड़ताल का नोटिस दिया हुआ था। उसी के उपलक्ष्य में विभिन्न मांगों को लेकर आज हम दोनों दो दिन की हड़ताल पे हैं। पोस्टल डिपार्टमेंट से एन एफ पी और एफ एन पी ओ के दोनों के साथी युवा कर्मचारी पूरी ताकत और क्षमता के साथ से सुबह सात बजे डटे हुए हैं। ये हड़ताल हमारी दो दिन तक पूरी चलेगी।
क्या सूत्री मांगे हैं आप?
हमारी चौदह सूत्री मांगे हैं। चौदह सूत्री मांगों में मुख्य मांगों में हम एन पी एस का बाइकाट करते हैं, हम पुरानी पेंशन का बहाली चाहते हैं। जो पेंशन कई राज्य सरकारों में ने जारी कर दी है, हम केंद्र सरकार से आह्वान करते हैं कि हमारे कर्मचारियों को पुरानी पेंशन दी जाए। और साथ में हमारी एक महत्वपूर्ण मांग है कि जो डेढ़ साल का डी ए रोक रखा गया है कोरोना पीरियड का, अभी तक हम शांत रहे, लेकिन हमें हमारे डेढ़ साल के डी ए की पूर्ति करी जाए और इसी बार उसकी किस्तों का तुरंत पेमेंट किया जाए।
गौतम शुक्ला, क्षेत्रीय सचिव।
ये आज किस चीज को लेकर हड़ताल करना है और क्या वजह है?
आज हम लोग दो दिवसीय हड़ताल कर रहे हैं। हमारे केंद्रीय आह्वान पर हड़ताल हमारी हो रही है और जो हमारी सबसे मुख्य मांग है पेंशन, ओल्ड पेंशन स्कीम हम लोग चाहते हैं, न्यू पेंशन स्कीम हम लोग नहीं चाहते हैं। तो तमाम कर्मचारियों को बहुत नुकसान हो रहा है। और एक मुख्य मांग और हमारा जो अठारह महीने के डी ए कोरोना काल में रोक लिया गया है, वो हमारा डी ए पेमेंट किया जाए तत्काल प्रभाव से।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।